नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Commerce Hix में। काफ़ी टाइम से हम लोग इसकी वेट कर रहे थे, वैकेंसीज नहीं आ रही हैं, वैकेंसीज तो नहीं आ रही, पेपर दिए जा रहे हैं लेकिन कुछ नहीं हो रहा। आखिरकार वो टाइम आ ही गया, एचपीएससी ने जो वैकेंसी है उसकी पूरी की पूरी डिटेल भेज दी और साथ में पेपर की डेट भी बता दी है। तो पूरी डिटेल को देखते हैं क्या क्या नोटिफिकेशन आया, क्या कहा जा रहा है, एक बार ध्यान से। एचपीएससी का नोटिफिकेशन आया 19 तारीख को, 21 तारीख से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे, कल से आपके फॉर्म फिल स्टार्ट हो जाएंगे और 12 दिसंबर 2022 तक लास्ट डेट रहेगी इसकी और ग्यारह बज के पचपन मिनट तक का टाइम है 12 तारीख को, यानी कि आप मोटा मोटा ये मान लीजिए कि 12 तारीख आपकी लास्ट डेट रहेगी। अब इसके अंदर एक छोटा सा क्लैश और आ गया। एस्थेट का पेपर 3 दिसंबर को है और 4 दिसंबर को है, पीजीटी का 3 को और पीआरटी और टीजीटी का 4 तारीख को। अब अगर पीजीटी का एस्थेट का पेपर 3 दिसंबर को होता है तो फिर उसका क्या होगा जो ये वैकेंसीज आ गई। क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है पूरी डिटेल देख लेते हैं। थोड़ा सा डेट में क्लैश है। अगर मैं मेरी कहूँ, अगर मुझे मतलब जो आइडिया लग रहा है कि री एड होंगी ये पोस्ट, डेट एक्सटेंड होगी, एस्टेट वालों को कंसिडर किया जाएगा। लेकिन अगर इन्होंने ये डेट दी है और साथ में ये भी बता दिया गया कि फेब के अंदर एग्ज़ाम है, फेब की, फेब के सेकंड या फिर थर्ड वीक के अंदर तो एग्ज़ाम ही हो जाएगा। तो ये थोड़ा सा एक जो मैटर है वो कन्फ्लिक्ट कर रहा है। देखते हैं क्या मैटर रहेगा, क्या रहेगा सिस्टम इसके अंदर। तो देखिएगा, जिनका एसेट क्लियर है उनके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है, वैकेंसीज आ चुकी हैं एचपीएससी के थ्रू और अब तैयारी पे जुट जाइए। सिर्फ और सिर्फ आपके 2 महीने रहते हैं। फेब की सेकेंड और थर्ड वीक के अंदर आपका एग्जाम हो जाएगा और साथ के साथ आपकी जो पोस्ट है वो फिल हो जाएंगी। तो डिटेल देखते हैं एक बार। मेन जो क्वालिफिकेशन है पहले मैं वो बता देती हूँ। मास्टर डिग्री कंपलसरी है, मास्टर डिग्री होनी ही चाहिए। आप जिस भी टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, जैसे मान लो हिस्ट्री है तो एमए हिस्ट्री, मैथ है तो एमए मैथ, पॉलिटिकल साइंस है तो एमए इन पॉलिटिकल साइंस, वो आपको चाहिएगा ही चाहिएगा। प्लस में एस्थेट कंपलसरी है, यानी एस्थेट कंपलसरी है तो पिछले वाले 2021 तक का जिसका एस्थेट है वो इसके अंदर एलिजिबल रहेंगे। एक और पॉइंट भी आ गया कि हरियाणा वालों ने ये कह दिया, हरियाणा बोर्ड वालों ने, गवर्नमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन भी आ गया कि जो एस्थेट है उसकी जो वैलिडिटी है वो लास्ट टाइम तक चलेगी, आपकी वो लाइफ टाइम है, लेकिन उसका रिटर्न में कोई नोटिफिकेशन नहीं है। ये भी एक थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि जिनके 7 ईयर हो चुके हैं, जो 2014 में थे, जो 2015 में थे, 2022 में तो 7 साल हो गए, अब उनका क्या वैलिड होगा नहीं होगा, रिटर्न में कोई भी ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है, सिर्फ न्यूज़पेपर में आया था। देखते हैं वो भी क्या रहेगा।
एस्टेट क्वालिफिकेशन 2021 तक के जिनके भी हैं वो चलेंगे मास्टर डिग्री प्लस में बीएड। लेकिन एक और छूट दे दी गई है, अगर मान लो किसी की बीएड कंप्लीट नहीं हुई है, बीएड कंप्लीट नहीं हुई लेकिन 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 उसने एस्टेट क्वालिफाई कर लिया, जैसे कि अपीयरिंग में होता है फाइनल ईयर में, अभी उसका रिजल्ट नहीं आया, उसके पेपर नहीं हुए, एस्टेट क्वालिफाई है तो उसको कंसिडर करेंगे, बाद में एस्टेट का बाद में बीएड का मौका दे दिया जाएगा। ये एक प्लस पॉइंट है। मास्टर डिग्री 50% मार्क्स और जो हमारे जो रिजर्व कैटेगरी के पर्सनस हैं, जैसे कि फिजिकल हैंडीकैप हैं या एससी हैं, उनके लिए पाँच परसेंट की छूट भी दी गई है, ये भी ध्यान करना है। पाँच परसेंट की स्पेशल छूट है। और जो वैकेंसीज हैं वो देख लीजिएगा, कॉमर्स की 180 पोस्टें हैं हरियाणा में, रेस्ट ऑफ हरियाणा, और मेवात कैडर की हैं जी सेवन, फाइन आर्ट की 580 और मेवात कैडर की 17। कंप्यूटर साइंस की सबसे ज्यादा है, जिसने कंप्यूटर साइंस में एमसीए किया हुआ है, एमएससी की हुई है रेगुलर मोड में, ये एक खास बात है कि रेगुलर मोड वाला होना चाहिए इसी में, बाकी सब में तो आपने चाहे कॉरेस्पॉन्डेंस से की हुई है, डिस्टेंस से की हुई है, प्राइवेट की हुई है, तो आपकी सारी वैलिड रहेंगी, लेकिन लेकिन जो कंप्यूटर साइंस है उसके अंदर रेगुलर होना चाहिए, एमएससी या एमसीए या फिर एमटेक, और एस्टेट क्वालिफिकेशन तो एस्टेट तो चाहिए ही चाहिए इसके अंदर। और पोस्टें देखिए ना आप, सोलह सौ तैंतीस बल्ले बल्ले हो गई, अठहत्तर मेवात कैडर की हैं। हिस्ट्री में 220, तिरपन पोस्टें मेवात कैडर की। मैथ में 250, मेवात कैडर में पैंसठ पोस्टें हैं। म्यूजिक की 80, मेवात कैडर में तीन पोस्ट हैं। पॉलिटिकल साइंस दो दो सौ चालीस, फोर्टी सेवन है मेवात कैडर में। बायोलॉजी की हरियाणा में नहीं है, मेवात कैडर में 60 है, रेस्ट ऑफ हरियाणा में नहीं है। केमिस्ट्री की रेस्ट ऑफ हरियाणा में नहीं है, लेकिन 38 जो पोस्ट है वो मेवात कैडर में है। इकोनॉमिक्स के भी हरियाणा, रेस्ट ऑफ हरियाणा में नहीं है, लेकिन सेवन जो पोस्ट हैं, सात पोस्ट हैं मेवात कैडर में है। इंग्लिश के भी रेस्ट ऑफ हरियाणा में नहीं है, लेकिन 73 पोस्ट जो है वो मेवात कैडर में है। ज्योग्राफी की भी ऐसे ही है, उसकी भी एक पोस्ट है सिर्फ मेवात कैडर में। हिंदी कोई पोस्ट नहीं है रेस्ट ऑफ हरियाणा में, लेकिन सत्तर पोस्टें हैं मेवात कैडर में। होम साइंस एक पोस्ट है सिर्फ। फिजिक्स एक ही पोस्ट है, वो भी मेवात कैडर में। सोशोलॉजी दो पोस्ट है मेवात कैडर में। उर्दू, हमारे यहाँ तो उर्दू का होता नहीं, मेवात कैडर में मुस्लिम एरिया ज़्यादा है तो 21 पोस्टें वो भी हैं। तो टोटल पोस्ट हो गई आपकी चवालीस सौ छिहत्तर, जिसमें अड़तीस सौ तिरसठ पोस्ट हैं आपकी हरियाणा रेस्ट ऑफ हरियाणा की, और छः सौ तिरसठ जो छः सौ तेरह पोस्ट हैं वो आपकी रेस्ट मेवात कैडर की हैं।
अब आ जाते हैं हम लोग इसके ऊपर, फीस के ऊपर। फीस का आपका जो है टू फिफ्टी रुपीज़ रहेगा, जो एस सी कैटेगरी के हैं, जो फिजिकल हैंडीकेप हैं, जो मतलब कि रिजर्व कैटेगरी के पर्सन हैं। बाकी सबकी थाउजेंड रुपीज़ जो है फीस रहने वाली है। एज की बात कर लेते हैं, 18 साल मिनिमम है और 42, 42 साल की उम्र जो है वो मैक्सिमम है जर्नल वालों के लिए। लेकिन इसमें काफ़ी सारी छूट दी हुई है। जैसे कोई पर्सन ऐसा है जो किसी भी डिपार्टमेंट में, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के अंदर, चाहे वो एडहोक पे लगा हुआ है, टेम्परेरी कॉन्ट्रैक्ट पे, डेली बेस पे, किसी भी तरह से, अगर उसके पास एक्सपीरियंस है तो उसे उसी का कंसेशन मिल जाएगा। मान लो उसने दो साल तक जॉब की हुई है तो दो साल एज में कंसेशन मिल जाएगा। अगर वो 42 का हो, 44 का हो गया, उसने दो साल जॉब की हुई है तो वो फॉर्म फिल कर सकता है। ऐसे ही जो विडो हैं या लीगली डाइवोर्स्ड हैं, लीगली सेपरेट रहती हैं, अनमेरिड हैं, उनके लिए भी जो है छूट है। तो मैक्सिमम जो एज की जो है वो बावन साल तक है इसमें। फिजिकली हैंडीकैप हैं, दस साल की एज के अंदर कंसेशन मिलेगा उन्हें, प्लस में फाइव अगर कोई एससी है तो उनके लिए। लेकिन इसके अंदर भी बावन साल मैक्सिमम ही है, तो आप ये दस ही मान के चले कि बयालीस साल की एज वो हो गई और दस साल की फिजिकली हैंडीकैप है कोई पर्सन या फिर ई डब्ल्यू एस में आता है तो दस साल की उनको भी छूट मिलेगी। और पाँच पाँच साल की एस सी हैं, जो बी सी हैं, बी सी ए हैं, चाहे बी सी बी में हैं, ई डब्ल्यू एस हैं, लीगली सेपरेटेड हैं, डाइवोर्स महिलाएं हैं, विडो महिला हैं, तो उनके लिए पाँच पाँच साल की छूट है। तो ये आपने ध्यान करना है। अच्छा, इसके अंदर रिटन टेस्ट है, प्लस में इंटरव्यू भी है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल, ये चार प्रोसेस रहेंगे। यानी कि रिटन टेस्ट आपको देना होगा, प्लस में आपका इंटरव्यू भी रहेगा। इसमें एक और खास बात भी है कि अगर आपका रिटन टेस्ट आपका अच्छे नंबरों से आ जाता है, आपके नंबर ज़्यादा हैं, सब कुछ है, इंटरव्यू भी हो गया आपका, लेकिन आपका नंबर फिर भी नहीं आ रहा, तो वो क्या है कि इसमें क्वालिफिकेशन जो ये बताई गई है मास्टर डिग्री प्लस में बीएड प्लस में एसटेट फिफ्टी परसेंट मार्क्स, उसको सिर्फ एक मिनिमम एलिजिबिलिटी के रूप में रखा गया है। यानी नोटिफिकेशन अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो उसमें स, स, मतलब क्लियरली लिखा हुआ है कि अगर किसी की हाई क्वालिफिकेशन है, मान लो अगर जैसे मास्टर है तो मास्टर के बाद उसने पीएचडी किया हुआ है तो उसको जो है प्रेफरेंस ज़्यादा मिलेगी। मान लो उसने भी क्वालिफाई कर दिया और आपने भी क्वालिफाई कर दिया और आपके दोनों के मार्क्स सेम आ रहे हैं, तो क्वालिफिकेशन में जैसे मार्क्स अगर आपके मास्टर डिग्री में, मास्टर में फिफ्टी हैं, उसके सिक्सटी हैं, तो उसको प्रेफरेंस मिलेगी। ऐसे ही अगर आपने मास्टर किया हुआ, उसने पीएचडी किया हुआ है या एमफिल किया हुआ है तो उसको प्रेफरेंस मिलेगी। जैसे मान लो किसी ने नेट किया हुआ है तो वो जो एडिशनल जो हायर क्वालिफिकेशन है उसको प्रेफरेंस मिलेगी, ये साफ है, इसलिए हम इसके लिए भी क्लेम नहीं कर पाएंगे। यानी कि रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के बाद भी तलवार हमारे ऊपर लटकी रहेगी। ये कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं जो नोटिस में क्लियरली मेंशन किए हुए हैं। तो रिटन टेस्ट की आप लोग तैयारी कीजिए। सिलेबस है वो अलग अलग जो प्राइवेट साइट्स हैं उसमें तो दिया हुआ है, लेकिन अभी जो ऑफिशियल साइट के ऊपर सिलेबस अभी आया नहीं है क्लियरली, और पेपर का जो पैटर्न है वो भी, लेकिन सिर्फ इतना है कि रिटन टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल। तो इसका मतलब हम ये मान के चलें कि अभी पैटर्न हमें क्लियर नहीं है। जैसे ही पैटर्न क्लियर होगा कितने मार्क्स का, ये है कि दो नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, एटी क्वेश्चन है, मतलब सुनने में ऐसा आ रहा है, तो 160 मार्क्स का। जैसे अगर पहले की बात करते हैं, पहले पीजीटी के अंदर जो सिलेक्शन होता था उसके अंदर क्या था कि 200 नंबर का आपका पेपर होता था टोटल में, उसमें 160 मार्क्स का रिटन टेस्ट हो गया, 24 मार्क्स का जो इंटरव्यू है और 16 नंबर का जो 16 मार्क्स का एक्सपीरियंस होता था। इसमें दो नंबर एक साल के एक्सपीरियंस के होते थे, तो मैक्सिमम जो है वो 16 नंबर बनते थे। तो इस हिसाब से ये 200 नंबर बनते थे। तो इस बार अभी क्लियर नहीं है कि कितने क्वेश्चन आएंगे, कितना क्या रहेगा, 90 मार्क्स का होगा या फिर वो 80 का होगा, और इंटरव्यू कितने मार्क्स का होगा, सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के अंदर कितने मार्क्स दिए जाएंगे, अभी ये क्लियरली मेंशन नहीं है। है सब कुछ, सोशल के भी मिलेंगे और इंटरव्यू के भी मिलेंगे, एक्सपीरियंस के भी मिलेंगे, हायर क्वालिफिकेशन के मिलेंगे, लेकिन अभी क्लियर नहीं है। बस फिलहाल तो यही नोटिफिकेशन है कि अब अपना तैयारी जोरों शोरों से कर दीजिए। देखिएगा बहुत सारी तो ऐसी, लेकिन हाँ एक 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 ड्रॉबैक और भी है कि इस बार एस्टेट वालों को मौका मिलना चाहिए था। अगर एस्टेट वालों को मौका नहीं मिलना था तो इतनी जल्दी एस्टेट रखा क्यों? अगर रखा तो उनको मौका मिलना चाहिए था। साथ में जो इतने टाइम से वैकेंसीज थी बार बार री एड कर रहे थे, तो फिर ये बीच में इतना गैप क्यों है? तो फिर पहले ही एग्जाम हो जाता। बाकी देखते हैं क्या रहेगा। और साथ में मैं एक, एक और बात आपको बताना चाहूँगी कि जो हमारा हरियाणा कौशल नगर निगम है, जो हरियाणा कौशल विकास का जो है, उसमें भी पोस्ट निकली हुई है पीजीटी की, टीजीटी की भी है और पीजीटी की भी है, वो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। उसकी जो डेट है वो हमारी छः ग्यारह तक की थी पहले, छः ग्यारह दो हज़ार बाईस, और अब जो है वो डेट एक्सटेंड होके तेईस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक है, यानी कि अभी आज हो गई बीस तारीख, तो तीन दिन उसमें भी है। अब अगर आपने किसी ने वो फॉर्म नहीं भरा है पीजीटी का, हरियाणा कौशल का, तो आप वो भी भर सकते हैं। देखिएगा चांस तो लेना ही चाहिए, ये नहीं है कि अब तो हमारी जो परमानेंट पोस्ट निकल गई है तो हम वो टेम्परेरी वाली ना भरें। देखिए बेरोजगारी इतनी है, मैं तो ये कहूँगी कि आप वो वाला फॉर्म भी फिल कीजिएगा। तो अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही कि यही है कि रिटन टेस्ट होगा और सब कुछ ये रहेगा, फीस वीस भी है, कल से आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे ही एग्जाम पैटर्न और जो लेटेस्ट अपडेट आएगा वो मैं आपको बताती रहूँगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.